हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी फिट एंड फाइन होंगे। आज ये 10th class के साइंस में फिजिक्स पोर्शन का chapter reflection and refraction of light है, मतलब प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन है। इसमें आज की जो टॉपिक है वो हम जानेंगे प्रकाश क्या है, प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, प्रकाश के गुण क्या हैं, प्रकाश के परावर्तन के नियम क्या हैं और परावर्तक पृष्ठ क्या है। तो सबसे पहले चलते हैं, बात करते हैं कि प्रकाश क्या है। प्रकाश एक ऊर्जा है जिससे हम वस्तुओं को देख पाते हैं। बस आप इतना लिखिएगा, प्रकाश क्या है, एक ऊर्जा है जिसके कारण हम वस्तुओं को देख पाते हैं। तो ये हो गई प्रकाश की परिभाषा। और इसके कुछ प्रमुख गुण के बारे में ही हम बात करेंगे कि इसकी some important properties of light क्या है, वो हम बात करते हैं। प्रकाश, इसकी जो पहली प्रॉपर्टी है वो हम देख लेते हैं। प्रकाश क्या है, एक सीधी रेखा में चलता है। प्रकाश एक सीधी रेखा में चलता है, हमेशा सीधी रेखा में चलता है। प्रकाश सदैव एक सीधी रेखा में गमन करता है। तो ये इसकी प्रॉपर्टी हो गई फर्स्ट। सेकंड क्या है, प्रकाश की जो चाल होती है वो निर्वात या वायु में तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। मतलब बहुत हाई स्पीड है ये। इसमें आप ऐसा इसको लिखिएगा कि प्रकाश की चाल निर्वात या वायु में तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। ये इसकी दूसरी प्रॉपर्टी हो गई। और तीसरी प्रॉपर्टी आप में या आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो ये है कि प्रकाश को चलने के लिए किसी भी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि प्रकाश क्या है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, मतलब वैद्युत चुंबकीय तरंग है। और वैद्युत चुंबकीय तरंग को संचरित होने के लिए किसी भी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। इसीलिए मैंने लिखा है no need of any medium, यानी कि प्रकाश को चलने के लिए किसी भी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। इसके और कुछ प्रॉपर्टीज़ की अगर बात करें तो प्रकाश क्या करता है कि एक जो हमारी अपारदर्शी वस्तुएं हैं इनकी तीक्ष्ण छाया बनाता है। ये भी इसकी एक प्रॉपर्टी हो सकती है, यानी कि प्रकाश अपारदर्शी वस्तुओं की तीक्ष्ण छाया बनाता है। और भी बहुत सारी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे इसमें व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण, बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। अभी लगभग टोटल इसकी आठ से नौ प्रॉपर्टीज़ हैं। तो उनके बारे में और जो प्रॉपर्टीज़ हैं आप ट्वेल्थ क्लास में जब पहुंचेंगे तो वहाँ भी लाइट आपको मिलेगा, तो उसमें आप डिटेल से पढ़ेंगे।
चलिए अब देखते हैं कि प्रकाश का परावर्तन क्या है। बहुत इजीली पहले आप समझ लीजिए कि किसी पृष्ठ से टकराकर प्रकाश का लौट जाना प्रकाश का परावर्तन है, लेकिन वो पृष्ठ हमारा कैसा होना चाहिए? परावर्तक पृष्ठ होना चाहिए। अब परावर्तक पृष्ठ क्या होता है? जैसे सपोज करिए कि चिकना पालिशदार कोई पृष्ठ हो, जैसे आपके घर में दर्पण होगा, शीशा जिसे कहते हैं, या फिर कोई ऐसी चीज़ जो बहुत स्मूथली पेंट किया गया हो, चमकदार हो, तो वहाँ भी प्रकाश पड़ के रिफ्लेक्ट होता है। आपने देखा होगा, जरूर देखा होगा, लगभग सबने देखा होगा ये घटना। तो ये प्रकाश का परावर्तक पृष्ठ है, मतलब ऐसा पृष्ठ जो चिकना और पालिशदार होता है और जिससे प्रकाश का परावर्तन आसानी से हो, हो जाता है, वो है पृष्ठ हमारा परावर्तक पृष्ठ कहलाता है। तो परावर्तक पृष्ठ भी आपको समझ में आ ही गया होगा। अब प्रकाश के परावर्तन की परिभाषा देख लेते हैं। किसी परावर्तक पृष्ठ से टकराकर प्रकाश के अपने पहले माध्यम में वापस लौट जाने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। अर्थात ये कि जब प्रकाश जिस माध्यम से आए और किसी ऐसे सरफेस पे, मान लीजिए वो शीशे की दीवार है, मतलब जो आपके घर में शीशा है वही पूरी दीवार पे लगा है, तो उस पे जब आप टॉर्च की लाइट जला जलाएंगे तो क्या होगा, आपको एक वहाँ पे घटना देखने को मिलेगी कि प्रकाश जिधर से आपने टॉर्च जलाया है उधर ही उसी मीडियम में चाहे जिस एंगल पे जाता हुआ दिखाई पड़ेगा, लेकिन उसके पीछे नहीं जाएगा। तो मतलब ये कि लाइट जिस मीडियम से आ रही है उसी मीडियम में रिटर्न हो रही है। यही घटना हमारी प्रकाश का परावर्तन है। कोई समस्या अगर होगी तो आप हमें कमेंट के जरिए बता सकते हैं, हम आपकी समस्या को दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। अब चलते हैं प्रकाश के परावर्तन के नियम। प्रकाश के परावर्तन के नियम, तो प्रकाश के परावर्तन के नियम को समझने से पहले यहाँ पे एक डायग्राम हम ड्रॉ कर लेते हैं। जल्दी से हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं, फिर आगे इसके बारे में बात करते हैं। तो ये आपका डायग्राम बन चुका है जिसमें आप परावर्तन के नियम का अध्ययन करेंगे। इसमें क्या होता है कि पहला नियम जो परावर्तन का है, इसमें स्टेटमेंट क्या है इसका, आपतित किरण परावर्तित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब, यहाँ पे तथा होना चाहिए, आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। मतलब आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। कहने का मतलब ये, जो किरणें आती हैं किस तरफ, परावर्तक पृष्ठ की तरफ, उन्हें हम आपतित किरणें कहते हैं, और जो इससे टकरा कर जाती हैं उन्हें हम परावर्तित किरणें कहते हैं। तो इस पर अगर एक अभिलंब खींचा जाए, किस पर, इस परावर्तक पृष्ठ पर, एक अभिलंब खींचा जाए, अभिलंब का मतलब इस पृष्ठ से 90 अंश पर एक ऐसे सीधी रेखा खींची जाए तो उसी को हम अभिलंब कहते हैं। लेकिन वो खींचा अगर जाए कहाँ पे, आपतन बिंदु पर, यानी कि जिस बिंदु पर ये आपतित किरण आकर पृष्ठ को स्ट्राइक करती है यानी कि टच करती है, उसी बिंदु को आपतन बिंदु कहते हैं। यानी कि अब इस स्टेटमेंट को समझें तो आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। एक ही तल में होने का मतलब ये हुआ, सपोज करिए कि आपने एक टेबल ली और उस टेबल पे पेंसिल, पटरी, रबर सब कुछ रख दिया, तो आपसे अगर ये बोला जाए कि पेंसिल, पटरी, रबर कहाँ पे है, तीनों एक ही तल में तो होंगे, एक ही प्लेन पे तो होंगे, यानी कि आपके टेबल पर होंगे। तो सेम एज आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब, ये तीनों एक ही तल में होते हैं। एक ही तल यानी कि समतल परावर्तक पृष्ठ जो है उसी में होते हैं। और एक ही पॉइंट से ये आपको दिखाया गया है कि उसी पॉइंट से आपके, हम्म, सारी चीज़ें दिखाई पड़ रही हैं, मतलब जिस पॉइंट पे इंसिडेंस, अ, रेज हो रही आ रही हैं उसी पॉइंट से रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टिव रे भी जा रही हैं और उसी पॉइंट पे नॉर्मल भी है। तीनों एक ही पॉइंट पे है लेकिन प्लेन एक ही है, इसलिए आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। सेकंड पॉइंट इसका यह है, आपतन कोण जिसे हमने यहाँ पे लिखा है, आई क्या है आपतन कोण, आर क्या है परावर्तन कोण। आपतन कोण का मान सदैव परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। ये आप स्टेटमेंट में लिखेंगे, आपतन कोण का मान सदैव परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। उसके बाद आप लिख लीजिएगा angle I is equal to angle R. यहाँ पे एक चीज हमने लिखी है, समतल परावर्तक पृष्ठ। ये परावर्तक पृष्ठ तो है लेकिन ये समतल है। ये परावर्तक पृष्ठ कैसा है, समतल है। यहाँ पे देखिए एक प्लेन मैंने बनाया है, उसके नीचे यहाँ पे मैंने पॉलिश कर दी है। तो इस तरह से आप इस पे थोड़ा सा अगर सोचेंगे तो मैंने समतल परावर्तक पृष्ठ क्यों लिखा, क्योंकि परावर्तक पृष्ठ की जो बेसिकली टाइप है अभी जो हम लोग यूज करते हैं उसमें इसकी एक्चुअल में दो ही टाइप आती हैं जो हमारे मैक्सिमम लाइफ में यूज की जाती हैं। एक है समतल और दूसरा है गोलीय। ये परावर्तक, यहाँ पे मैंने इसको बताया कि ये परावर्तक पृष्ठ का प्रकार है, दो टाइप का, समतल और गोलीय। तो समतल से तो यहाँ पे आपको परावर्तन का नियम समझाया गया है, लेकिन गोलीय पृष्ठ से प्रकाश का जब परावर्तन होगा तो आप जब दर्पण पढ़ेंगे और दर्पण से प्रतिबिंब का बनना सीखेंगे तो उसमें आप ये भी जान जाएंगे कि गोलीय पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन किस प्रकार से होता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको जहाँ पे भी डाउट होगा उस पॉइंट को आप नोट करके हमें कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। Thank you.
अगर ये वीडियो ये वीडियो अगर आप सभी छात्रों को पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और ए एन एकेडमी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, जिससे इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।